दोस्तों आपने CMOS का नाम तो सुना ही होगा इसका पूरा नाम कम्प्लिमेंटरी मेटल आक्साइड सेमिकंडुक्टर होता है CMOS एक तरह की मेमोरी चिप होती है जो की एक मदर बोर्ड पर लगी होती है प्रेंट्स जो हमारा CMOS है वो दो प्रकार के मेटल आक्साइड सेमिकंडुक्टर से मिलकर बना होता है एक होता है N-Channel Metal Oxide Semiconductor और एक होता है P-Channel Metal Oxide Semiconductor प्रेंट्स जो हमारा CMOS है उसको कई अन्य नामों से भी रिफर किया जाता है जिससे Real Time Class, CMOS RAM, Non-Volatile RAM आज नामों से भी जाना जाता है CMOS की खोज सर्थ 1963 में Frank Wainless ने सबसे पहले CMOS की खोज की थी प्रेंट्स जो हमारा CMOS है इसका प्रियोग Micro Controller, Static RAM, Registers, Micro Chips और Digital Circuit में भी किया जाता है तो फ्रेंट्स अगरा हमारी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब और वीडियो को लाइक और सबस्क्राइब आज़ेगे